हलो अश्टुडेंट्स, हम आज की इस वीडियो में आंतरिक ब्यपार और अंतराश्ट्रिय ब्यपार में अंतर को देखेंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम लोग कुछ बेशिक बातों को जान लेते हैं जब बस्तुओं और सिवाओं का बिन में या आदान-प्रदान लाव फ्राप्त करने के उदेश्श्य किया जाता है तो उसे ब्यपार कहते हैं ब्यापार दो प्राकार का होता है फर्स्ट अंतराश्ट्रिय ब्यपार शेकिंड आंतरिक ब्यपार जब बस्तूओं और सेवाओं का बिन में या आदान प्रदान किसी राष्ट की भोगालिक शिमा के भीतर किया जाता है तो उसे आंतरिक ब्यापार या इंटर्नल ट्रेड या अंतर छेत्रिय ब्यापार कहते हैं जब बस्तूओं और सिवाओं का बिन में या आदान प्रदान दो या दो शे अधीक राष्टों के मध्य होता है तो उसे अंतराश्रिय व्यापार या इंटरनेशनल ट्रेड या विदेशी व्यापार या बैश्विक व्यापार कहते हैं इसे हम लोग एक उदाहरं द्वारा समझ लेते हैं दो देश रूष और भारत के बेच यदी बस्तूओं और सिवाओं का आदान प्रदान होता है तो ऐसे व्यापार को अंतराश्रिय व्यापार कहा जाता है अब हम लोग आंतरिक ब्यपार और अंतराष्ट्रिय ब्यपार में अंतर की ओड़ चलते हैं आंतरिक ब्यपार और अंतराष्ट्रिय ब्यपार में फर्ष्ट अंतर है आंतरिक ब्यपार राष्ट के भगालिक शिमा के भीतर होता है जबकि अंतराष्ट्रिय व्यपार राष्ट के भगालिक शिमा के बाहर होता है नेक्स्ट अंतर है आंतरिक व्यपार में स्रम और पुंजी एक छेतर से दूसरी छेतर में स्वतंत्र रूप से अस्थानांतरित होते हैं जबकि अंतराष्ट्रिय व्यपार में स्रम और पुंजी एक देश से दुसरी देश में आसानी से नहीं जाते आंतरिक व्यपार और अंतराष्ट्रिय व्यपार में नेक्ष्ट अंतर है आंतरिक व्यपार में बस्तू और सिवाओं का मुक्त प्रवा होता है जबकि अंतराष्ट्रिय ब्यपार में टारिफ और कोटा जैसे कई प्रतिबंध होने के कारण बस्तु और सेवाओं का मुक्त प्रवाह नहीं होता नेक्स्ट अंतर है आंतरिक व्यपार में एक शामानी मुद्रा होती है जबकि अंतराश्ट्रिय व्यपार में मुद्राईं अलग-अलग होती है आंतरिक व्यपार और अंतराश्ट्रिय व्यपार में नेक्स्ट अंतर है आंतरिक व्यपार में किसी देश की भगौलिक और भौतिक इस्थितियां शमान होती है जबकि अंतराश्ट्रिय व्यपार में दोनों देशों की भौतिक और भगौलिक इस्थितियों में अंतर होता है आंतरिक ब्यापार और अंतराष्ट्रिय ब्यापार में नेक्स्ट अंतर है आंतरिक ब्यापार में ब्यापार और बीतिय नियम एक जैसे होते हैं जबकि अंतराष्ट्रिय ब्यापार में ब्यापार और वित्यनियम जैसे ब्याजदर, ब्यापार कानोन दो देशों के बीच भिन भिन होता है। नेक्स्ट अंतर है आंतरिक व्यपार में कम पुंजी निवेश होता है जबकि अंतराष्ट्रिय व्यपार में अधीक पुंजी निवेश होता है नेक्स्ट अंतर है आंतरिक व्यपार के लिए गुनवत्ता मानक अंतराष्ट्रिय व्यपार के तुलना में कम होता है इसी के साथ मेरा आज का वीडियो शमाप्त होता है मेरा आज का वीडियो कैशा लगा प्लीज कमेंट करके बता है हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार